कैंसर का इलाज हुआ अब पेनलेस और ऐसा संभव हुआ साइबर नाइस S7 से देश की पहली साइबर नाइस S7 मेरट के मवाला रोड इस्थित वारेंटेस कैंसर हॉस्पिटल में मरीजों की सुविधा के लिए इस्थापित की गई है शिवशक्ती धाम डासना के पिठादेस्वर वैजूना खाडे के महामनलेश्वर यति नर्सिंगानन गिरी को मेरट आते हुए रास्ते में हिरासत में लेकर वापस डासना छोड़ दिया गया यती नरšíंगा नंद मेरट में जन संख्या नियंतरन कानुन के पक्ष में दिये जा रहे धरने में भाग लेने के लिए आ रहे थे। रास्ते से ही एक वीडियो बयान जारी कर यती नर्सिंगा नंद ने एक बार फिर से देश के प्रधान मंत्री नरिन मोदी वे सूबे के मुख्या योगी आदित्यनाथ से खिलाब जमकर जहरुगला यती महाराज नहीं यहां तक कहा कि हिंदो की नियाज संगत अवाज को दबा कर योगी आदित्यनाथ कभी देश के प्रधान मंत्री नहीं बन पाएंगे ऐसा ही कुछ उन्होंने देश के पि-म मोदी के लिए भी कहा देखे देवादी देव भगवान महादेव सिव और जगजनिमा जगदंबा के चार्णों में नमन करते हुए सिवसक्ति धम डासना से मैं स्री पंजस नाम जूना खाड़े का मामन लेस्वर यतिनर सिंगा नंदगीरी मैं अपनी गाड़ी में हूँ और मेरे साथ आप देखेंगे भाई है सतीष कुमार जी ये सबिंस्पेक्टर है मेरट पुलिस के सतीष कुमार जी आज मैं अनिल चौधरी जी जो जनसंक्या समाधान फाउंडेशन के राष्ट्य ध्यक्ये हैं और आज 14 दिन से अंसन करके बैठे हुए साइबाबाद में उनके समर्थन में मेरट में आमर रंसन करने जा रहा था अपने सन्यासियों के साथ मेरट पुलिस ने हापुर जिले में खरकोदा से पहले ही हमें पकड़ लिया अपरादियों जैसा वेवार करके वापस हमें डासना छोड़ने जा रहे हैं देखें अगर आप देख पाएं तो सामने ये सेचो साब की गाड़ी सामने है और पीछे पुरा पुलिस का अमला लगा हुआ है मैं उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी आधर्णिय योगी जी से अनुरोध करना चाहता हूँ अगर उन्हें पुरानी बाते याद हों तो उन्हें याद होगा कि वह जब दूसरी बार सांसद बने थे गोरकपुर से तो उन्होंने संसद में जनसंख्या नियंत्रल कानून के लिए प्रियास किया था अपना बिल रखा था हम तबी से उनके भाक्त उनके प्रसंसक और उनके अनुयाई बने हमें ये लगा कि ये व्यक्ति कोई साधारण सांसद नहीं है बलकि ये व्यक्ति इतियास वे अपना नाम अमर करेगा लेकिन योगी जी मुझे लगता है कि जिम्मेदार पदों पर बैठने के बाद हिंदू अपने लक्षयों को भूल कर केवल अपने पद को समालना और उससे बड़े पद पर जाने का प्रियास करने में अपने आपको सब कुछ सारी उर्जा लगा देता है मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ अगर आप ये समझते हैं कि हिंदूों को दबा कर आप भारत के प्रदानमंत्री बन सकते हैं तो ये आप निकाल दीजिए अपने मन से हमारे आदर्निय प्रदानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ सारजनिक मंचो पर अगर आप कहेंगे तो वो वीडियो भी आपको बेज दूँगा ये प्रतिविराज चौहान है अंतिम हिंदू समराठ अपने समय के प्रतिविराज चौहान है और ये अपना राज सत्ताओं का अस्तांतरण मुसल्मानों को करवा कर सारे हिंदों की बेहन बेटियों के साथ वही करवा कर जो इतियास में मुसल्मानों ने हमारे साथ किया है तब ये पता नहीं हिमाले जाएंगे कहां जाएंगे अगर आप सनातन धर्म की रक्षा के लिए संगर्स करते हैं तो योगी जी आप प्रदान मंत्री ही नहीं बनेंगे बलकि सनातन धर्म का चमकता हुआ सूर्य बनेंगे लेकिन अगर इसी तरह हमारी आवाजों को दबाते हुए गेवल त्रप्ती करन पिसाचों का जिहादी पिसाचों का त्रप्ती करन होता रहा तो याद रखिये इतियास का कूडेदान है जो सब गद्दारों का इंत्यार कर रहा है आपको भी वहीं जगे मिलेगी और कहीं जगे नहीं मिलेगी हर हर महादेव हर हर महादेव हर हर महादेव पुलिस प्रशासन ने उन्हें जबरन रोक लिया गरफतार किया और उसके बाद उन्हें वापिस डासना मंदिर के लिए वापिस पुलिस जो है छोड़ने जा रही है तो इस तरीके का अन्याय जो हमारे धर्म गुरुवों के साथ हो रहा है यह मतलब क्या इतना भी अधिकार अब माने इसमें उनका नहीं पूरे सरात्री होगा और उसके साथ-साथ जन्द संख्या नियंतन कानून की मांग हमारी माननी चाहिए कि जब 60 लोगों ने कल मेरत क्रांती धर्टी और यहां से 60 लोगों ने अगर इच्छा मृत्यू जताई है राश्पति महुद्दे को ग् अब तक जितने भी कानून इस देश में लागू होए हैं जितने भी बिल पास करे गए उन सारे कानूनों को वापस ले लो लेकिन हमें और हमारे बच्चों के भविस्य के लिए कि वो जीवीत रह सकें इस देश के अंदर हमें जन्संख्या नियंतन कानून दे दो जो सबसे पहली मांग इस देश के लिए सभी सरात्रियों के लिए सभी लोगों के लिए इस खबर में फिलाल इतना है आप देखते लिए फास्वाइट डॉट टीवे नमस्कार